My dear friend, welcome to Education Point Online. तो फ्रेंड कैसे हैं आप लोग? I hope बहुत अच्छे होंगे। तो फ्रेंड आज के इस लेक्चर में अपन Rolle's Theorem को कंटिन्यू करेंगे और जो बच्चा इस वीडियो को पहली बार देख रहा है मैं उससे रिक्वेस्ट करूंगा कि प्लीज़ वो mathematics 1 के Playlist में जाए, स्टार्ट फ्रॉम सिलेबस। वो कहाँ से स्टार्ट करे? वो सिलेबस से स्टार्ट करे। सिलेबस देखने के बाद मैंने उसमें डिफ्रेंसिएशन का लेक्चर दिया, डिफ्रेंसिएशन 1, डिफ्रेंसिएशन 2, डिफ्रेंसिएशन 3। उसके बाद my dear friend वो लेक्चर 1 में आए mathematics 1 का, और ये आज है लेक्चर नंबर 2। तो मतलब ये लेक्चर अटेंड करने के लिए my dear friend आपको इतनी सारी चीज़ें पढ़नी पड़ेंगी, तब जाके आज के लेक्चर की जो चीज़ें आपको समझ में आएगा मेरा बच्चा पार्टी। और अगर आप इतनी चीज़ें नहीं किए हो तो आपको समझ में नहीं आने वाला है। तो प्लीज़ मेरा रिक्वेस्ट है कि आप स्टार्टिंग से देखिए, है ना, वीडियो को अभी स्किप कर दीजिए, आप यहाँ से स्टार्ट किए। जिस किसी को भी दिक्कत हो आराम से कमेंट करो। अगर किसी को Playlist नहीं मिल रहा, किसी भी प्रकार की कोई भी दिक्कत हो my dear friend, तो आप क्या करो, कमेंट करो। एंड आपको सभी को पता है कि EDUCATION POINT ONLINE APP भी आ चुका है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पे दिया हुआ है। कोर्सेज वहाँ पे M-1 के अवेलेबल हो चुके हैं अलॉन्ग विथ ED, तो आप वहाँ से डाउनलोड करके परचेस करके अच्छे से पढ़ सकते हो फ्रेंड। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगेगा तो आप दोस्तों को भी ज़रूर शेयर करना। चलिए, तो अब इंट्रोडक्शन बहुत हो गया, अब करते हैं काम की बात। देखिए, कल मैंने आपको बताया था Rolle's Theorem के दो क्वेश्चन, बहुत ही ज़्यादा सिंपल क्वेश्चन थे, क्वेश्चन में कुछ वैसा दम नहीं था। लेकिन आज क्या करेंगे my dear friend, थोड़ा सा क्वेश्चन के लेवल को बढ़ाएंगे। देखिए, क्वेश्चन का जब लेवल बढ़ेगा तो हमें अपना भी लेवल थोड़ा सा बढ़ाना पड़ेगा। तो बहुत ऐसे जो बच्चे ना वो ये सोचते कि mathematics क्या है ना, बहुत ऊपर की चीज़ है। ऐसा कुछ नहीं बच्चा, mathematics जो है वो बेसिक चीज़ों का मिश्रण है बस। जिस बच्चे का बेसिक अच्छा है वो मैथ में कहीं नहीं फंसेगा, और जिस बच्चे का बेसिक थोड़ा वीक है वो मैथ में फंसेगा। इसीलिए मैंने डिफ्रेंसिएशन के लेक्चर्स आपके लिए लाए, ताकि किसी बच्चे का, देखो आपके ट्वेल्थ के टीचर का पढ़ाने का तरीका डिफ्रेंसिएशन और मेरे पढ़ाने के तरीके में आपको आसमान ज़मीन का अंतर मिलेगा। इवन Rolle's Theorem बनाने के तीन तरीके हैं, मैं सबसे सिंपल वाला इस्तेमाल करता हूँ। कॉलेज में अगर मैं लिमिट वाला इस्तेमाल करता ना, पहले बच्चे तो यहीं से भाग जाते, भैया सोचते भी नहीं कि मुझे दूसरा लेक्चर करना है। ठीक है, चलिए, तो जैसा जैसा मैं बोलता जा रहा हूँ वैसा वैसा करते जाओ, रिजल्ट की जिम्मेदारी मैं लेता हूँ। आइए बात करते हैं। तो फ्रेंड थोड़ा सा रिकॉल कर लेते हैं। रिकॉल में क्या था हमारा, अपन ने Rolle's Theorem में पढ़ा था कि जब अपन Rolle's Theorem पढ़ेंगे तो सबसे पहले क्या निकालेंगे, फंक्शन ऑफ ए निकालेंगे, फिर अपन निकालेंगे फंक्शन ऑफ बी। ठीक है, अगर दोनों इक्वल हुआ, फंक्शन ऑफ ए बराबर फंक्शन ऑफ बी हुआ, तब अपन क्या लिखेंगे यहाँ पे, Rolle's Theorem valid. उसके बाद आगे, उसके बाद आगे क्या काम करेंगे, f dash c is equals to zero, फिर यहाँ से क्या करेंगे, सी की वैल्यू निकालेंगे। तो ये थोड़ा सा मोटा माटी क्या आपका एक रिकॉल है कि इस तरीके से अपन को Rolle's Theorem के क्वेश्चंस को प्रोसीड करना पड़ता है, ठीक है। चलिए अब आते हैं क्वेश्चन पे, ठीक है, अब आते हैं क्वेश्चन पे। आप देखिए क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे भी आ चुका होगा, आपके बोर्ड पे भी मैंने लिख दिया है, आप इसको नोट करो, है ना। पता नहीं इंक लगता है बहुत ज़्यादा पुराना हो गया, मीटर नहीं रहा है, कोई बात नहीं। चलिए तो फ्रेंड आते हैं क्वेश्चन पे। क्वेश्चन क्या कह रहा है, क्वेश्चन कह रहा है verify Rolle's theorem for the function. Function यहाँ पे दिया हुआ f x, x cube minus twelve x. चलिए यहाँ पे आपको फंक्शन दिया हुआ है, तो फंक्शन को क्या लिखेंगे, फंक्शन ऑफ एक्स लिखेंगे, जो कि दिया हुआ अपन को x cube minus twelve x, ठीक है। In interval zero comma two root three, interval क्या दिया हुआ भाई friend, zero comma two root three. तो मैंने कल भी आपको बताया था और मैं आज भी बता रहा हूँ कि जब इंटरवल आपको दिया हुआ है तो पहले इंटरवल को मानोगे ए और दूसरे इंटरवल को क्या मानोगे, बी। तो यहाँ से आपको ए की वैल्यू पता चल गई ज़ीरो और बी की वैल्यू पता चल गई टू रूट थ्री। तो यहाँ तक बहुत ही ज़्यादा सिंपल था। जो क्वेश्चन का जो फंक्शन है उसे सिंपली अपन एफ एक्स मानेंगे, ठीक है, और जो हमारा इंटरवल दिया हुआ रहेगा तो पहले वाले इंटरवल को मानेंगे ए और दूसरे वाले इंटरवल को मानेंगे बी। उसके बाद क्या करना था अपन को, सबसे पहले तो एग्जिस्टेंस चेक करना था कि क्या Rolle's Theorem एग्जिस्ट करेगा या नहीं करेगा। उसके लिए क्या करते थे, फंक्शन ऑफ ए निकालेंगे, फंक्शन ऑफ बी निकालेंगे, दोनों हो गया बराबर तो फिर आगे बढ़ेंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो थोड़ा सा स्पेस लेता हूँ, है ना, <clears throat> मिटा दूंगा, कोई दिक्कत की बात नहीं है, है ना। फंक्शन ऑफ एक्स अपन को पता है क्या है, x cube minus twelve x, लेकिन हमें क्या निकालना है, हमें निकालना है फंक्शन ऑफ ए, ठीक है। तो आप क्या करोगे यहाँ पे फंक्शन ऑफ ए निकालने के लिए put x is equals to a both side, दोनों ही साइड में क्या करोगे, एक्स के जगह पे ए पुट कर दोगे, तो ये कुछ इस प्रकार का हो जाएगा, function of a a cube minus twelve x, sorry x के जगह पे ए ना, तो एक्स क्यूब के जगह पे हो गया ए क्यूब, ट्वेल्व एक्स की जगह पे क्या हो गया ट्वेल्व ए, ठीक है। तो ये बहुत सिंपल तरीका है, क्लास नाइन में भी आपने पढ़ा होगा, जिस फंक्शन में जिसको कन्वर्ट करना उसको क्या करो, उससे रिप्लेस कर दो। तो हमने क्या किया यहाँ पे एक्स को ए से रिप्लेस कर दिया, तो है ना, तो ये फंक्शन ऑफ एक्स कन्वर्ट हो गया फंक्शन ऑफ ए में। अब अपन को ए की वैल्यू पता है, क्या है ए की वैल्यू, ए की वैल्यू है ज़ीरो, आप पुट कर दो ए की जगह पे, तो फंक्शन ऑफ ए यहाँ पे फिट करोगे राइट हैंड साइड में, जीरो का क्यूब ट्वेल्व इंटू ज़ीरो, तो ज़ीरो का cube zero, twelve into zero zero, तो ये क्या हो गया ज़ीरो, यहाँ से निकल गया फंक्शन ऑफ ए।
ठीक है, यहाँ तक तो सब गुड गुड है, ऐसा कुछ दिक्कत नहीं है यहाँ पे, है ना। आप फिर से देख लेना वीडियो को बार बार, क्योंकि मैं बार बार बोलूँगा ना बच्चा पार्टी तो क्या होगा, वीडियो लंबा होगा अननेसेसरी। आप क्या करना, दो बार देख लेना ताकि आपको समझ में आ जाए। चलिए, तो जिस प्रोसेस से अपन ने फंक्शन ऑफ ए निकाला था उसी प्रोसेस से अपन फंक्शन ऑफ बी भी आसानी से निकाल सकते हैं। तो हमारा नेक्स्ट स्टेप क्या होगा, फिर से अपन आएंगे फंक्शन ऑफ एक्स में, फिर से अपन कहाँ आएंगे, फंक्शन ऑफ एक्स में, जो कि हमें दिया हुआ है x cube minus twelve x. ठीक है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। अब यहाँ पे क्या करेंगे, हमें फंक्शन ऑफ बी निकालना है, ये निकालना है ना फंक्शन ऑफ बी। तो अपन क्या करेंगे, put x is equals to b, x के जगह पे बी पुट कर देंगे। तो ये हो जाएगा function of b is equals to b cube minus twelve b, b cube minus twelve b. ठीक है, एक्स के जगह पे बी हो गया, एक्स के जगह पे बी हो गया। आप अगर और अच्छे से देखोगे तो अपन को बी की वैल्यू भी पता है, अपन को बी की वैल्यू भी पता है। बी की वैल्यू क्या है, बी की वैल्यू है टू रूट थ्री। आप यहाँ पे क्या करो, पुट कर दो टू रूट थ्री का क्यूब माइनस ट्वेल्व टू। चलिए देखिए, बी के जगह पे क्या रख दिया अपन ने, टू रूट थ्री। बी के जगह पे क्या रख दिया अपन ने, टू रूट थ्री। अब चलिए इसका क्यूब निकालते हैं। तो देखिए बेसिकली इसमें करना क्या है, मैं आपको थोड़ा सा यहाँ पे बता देता हूँ। बेसिकली अपन को क्या करना है, two root three into two root three into two root three और माइनस ट्वेल्व, और यहाँ पे क्या करना है, टू रूट थ्री, है ना, यही है ना यहाँ पे। चलो हमने क्या किया, इसको तीन क्यूब था इसलिए क्या किया, तीन बार में मल्टीप्लाई कर दिया ताकि आपको समझने में थोड़ा सा आसानी हो। तो देखिए टू टू जा फोर, फोर टू जा एट, ठीक है, यहाँ तो बहुत अच्छी बात है। रूट थ्री रूट थ्री क्या हो जाएगा आपका, थ्री हो जाएगा। रूट थ्री रूट थ्री क्या हो जाएगा आपका, थ्री हो जाएगा। अब बच जाएगा सिर्फ आपका रूट थ्री, बच जाएगा क्या आपका सिर्फ रूट थ्री। देखिए फिर से समझना, टू रूट थ्री का क्यूब था, हमने क्या किया इसको तीन बार मल्टीप्लाई कर दिया। तो देखो टू को मल्टीप्लाई किया टू से, टू टू जा फोर, फोर टू जा एट, ठीक है। आपको पता होना चाहिए कि root three into root three क्या हो जाएगा, three. Root three into root three आपका क्या हो गया, थ्री हो गया। तो हमने यहाँ पे क्या लिख दिया, थ्री। तो सब तो मल्टीप्लाई हो गया, सिर्फ बचा रूट थ्री। तो हमने क्या किया, रूट थ्री को एज इट इज़ वैसे ही रहने दिया। अब यहाँ देखो ट्वेल्व इंटू टू ट्वेंटी फोर और बचा क्या आपका रूट थ्री। तो एट थ्री जा twenty four root three minus twenty four root three, दोनों सेम है, क्या हो जाएगा जीरो। तो मुझे पता है कि कैलकुलेशन आपको मुझसे अच्छा आता है, तो आपको जो भी अच्छा लगे कैलकुलेशन करने का वो आप उतने तरीके से करना। मैं तो थोड़ा एक्सपेंड करके करता हूँ ताकि बच्चों को समझ में आए। आपको अगर इससे अच्छा बेटर वे समझ में आता तो उस तरीके से कर सकते हो, लेकिन वैसे ये तरीका बुरा नहीं है, आप चीज़ों को एक्सपेंड करके मल्टीप्लाई कर दो तो ये मुझे बेस्ट तरीका लगता है, ठीक है। चलिए तो यहाँ तक तो सब कुछ गुड गुड था। देखो फंक्शन ऑफ बी भी क्या आ गया हमारा, फंक्शन ऑफ बी भी आ गया जीरो, और फंक्शन ऑफ ए भी क्या आ गया, ज़ीरो आ गया, ठीक है। चलिए, तो जब हमारा function of a, function of a बराबर हो जाता है फंक्शन ऑफ बी, तो अपन क्या करते हैं, Rolle's Theorem वैलिड। अपन क्या करते हैं मेरा बच्चा पार्टी, करते हैं Rolle's Theorem वैलिड। तो आई होप आपको यहाँ तक समझ में आया होगा। तो वीडियो को थोड़ा पीछे कर लो, है ना, ये स्टेप एक बार फिर से देख लो, ठीक है। अगर ये स्टेप समझ में आए तब फिर आगे की तरफ बढ़ना है ना। वीडियो को एक बार पीछे कर लो। देखो अपन ने क्या किया, सिंपली फंक्शन ऑफ ए निकाला, फिर फंक्शन ऑफ बी निकाला, दोनों ही इक्वल है, तो अपन यहाँ से डिक्लेयर कर चुके हैं कि हाँ Rolle's Theorem वैलिड है। तो जब भी मेरा बच्चा पार्टी Rolle's Theorem क्या होता है, वैलिड होता है, तो अपन क्या करते हैं, सी के लिए जाते हैं, है ना, यही स्टेप था ना। चलो तो आप इसको वीडियो को पॉज करके नोट करो, मैं इसको रफ करने वाला हूँ। आप वीडियो को एक बार रोक लो, रोक कर लिख लो अच्छे से, या तो पीछे करके फिर से देख लो, ठीक है। तो चलिए my dear friend, हमारा उसके बाद का स्टेप क्या था, हमारा उसके बाद का स्टेप था कि अपन क्या करते थे, एफ डैश सी को ज़ीरो के बराबर करते थे, एफ डैश सी को ज़ीरो के बराबर करते थे और यहाँ से सी की वैल्यू निकाल लेते थे। तो ये मैंने रफ में बताया, इसको लिख मत लेना आप लोग, ठीक है। चलिए, तो एफ डैश सी निकालने के लिए अपन को पहले एफ डैश एक्स निकालना पड़ेगा। मैंने आपको इससे पहले वाले लेक्चर में बताया है। तो बेटा देखो, आपको सीक्वेंस से पढ़ना, आपको सब कुछ समझ में आएगा, है ना। व्हाट्सएप ग्रुप बनाया, उसको ज्वाइन करो, जो भी कन्फ्यूजन है, जो भी दिक्कत है, बेझिझक वहाँ पूछो, कोई दिक्कत की बात नहीं है। चलिए, तो फिर से आप आइए फंक्शन ऑफ एक्स पे, फिर से आप आइए फंक्शन ऑफ एक्स पे, जो कि है x cube minus twelve x. अब यहाँ पे क्या करेंगे अपन, डिफ्रेंशिएट करेंगे। देखिए जब डिफ्रेंशिएट करेंगे तो एफ एक्स क्या हो जाएगा, एफ एक्स हो जाएगा f dash x, f x क्या हो जाएगा, एफ डैश एक्स। और एक्स क्यूब का डिफ्रेंशिएशन होता है मेरा बच्चा पार्टी थ्री एक्स स्क्वायर, कौन से फॉर्मूले से, एक्स का power n, n x n minus one, ये वाले फॉर्मूले से। क्योंकि आपने डिफ्रेंशिएशन पढ़ा है इसलिए मैं मान के चल रहा हूँ कि आपको ये सब चीज़ें आती हैं, और नहीं आती तो मत घबराओ, पीछे जाके देख लो वीडियो को, ठीक है। चलो, तो एक्स क्यूब का डिफ्रेंशिएशन हो गया थ्री एक्स स्क्वायर, तो एक्स क्यूब का हो गया three x square minus twelve, x का डिफ्रेंशिएशन हो गया वन, एक्स का डिफ्रेंशिएशन हो गया वन। तो यहाँ से सिंपली हमें क्या निकल गया, एफ डैश एक्स निकल गया three x square minus twelve. अब क्या करते थे मेरा बच्चा पार्टी, अब करते थे अपन यहाँ पे एक्स के जगह पे सी पुट। देखो एफ एक्स था, उसको डिफ्रेंशिएट किए तो एफ एक्स को जब डिफ्रेंशिएट करेंगे तो एफ डैश एक्स आएगा, ठीक है। ये मैंने कल के लेक्चर में आपको बताया था। अब यहाँ पे क्या करेंगे, put x is equals to c, तो ये हो गया एफ डैश सी की value which is equals to three c square minus twelve, which is equals to three c square minus twelve, ठीक है। एक्स के जगह पे सी, एक्स के जगह पे सी।
तो यहाँ तक देखिए ये कहानी वही है, है ना। तो पात्र धीरे धीरे समझ में आते चले जाएंगे आपको, खुलते चले जाएंगे चीज़ें, है ना। चलिए अब आते हैं आंसर की तरफ। तो आंसर के लिए क्या करेंगे, for the value of c, c के वैल्यू के लिए अपन को क्या करना पड़ेगा, एफ डैश सी को ज़ीरो के बराबर करना पड़ेगा। For the value of c अपन क्या करेंगे, एफ डैश सी को ज़ीरो के बराबर करेंगे। तो एफ डैश सी क्या है मेरा बच्चा party, three c square minus twelve is equals to zero. Twelve को इधर भेज दो, है ना, ये एफ डैश सी की वैल्यू रखा अपन ने, जीरो के बराबर किया तो यहाँ निकाला था ना, इसको उधर भेज दो तो ये माइनस ट्वेल्व पे उधर जाके हो जाएगा प्लस ट्वेल्व। अब थ्री को क्या करो, क्रॉस में नीचे भेजो तो ट्वेल्व डिवाइडेड बाई थ्री, ये कट गया फोर, तो सी स्क्वायर हो गया आपका फोर, है ना। सी ये उधर स्क्वायर जाएगा तो रूट हो जाएगा और रूट का वैल्यू निकलेगा प्लस माइनस टू, क्योंकि फोर का हो गया टू और प्लस माइनस में, तो सी की दो वैल्यू निकली, एक निकला माइनस टू, एक निकला प्लस टू। लेकिन मेरा बच्चा पार्टी बात समझना, यहाँ तक तो ठीक है, कोई दिक्कत की बात नहीं, आप यहाँ से इजीली सी का वैल्यू निकाल पाओगे, जो स्टेप मैंने किए हैं आप फिर से देखना उसको, ठीक है। तो यहाँ से मैं यहाँ पे थोड़ा सा लिख रहा हूँ आपके लिए। यहाँ पे हमने देखा कि सी की वैल्यू माइनस टू और टू आई है, लेकिन एक बात याद रखना कि देखो हमने जब आपको कल एक कर्व बताया था तो जो सी था, ये पॉइंट सी था, ये ए और बी के बीच में होना चाहिए। सी क्या होना चाहिए हमारे बच्चा पार्टी, ए और बी के बीच में होना चाहिए। तो आप देखो ए है ज़ीरो और बी है टू रूट थ्री, ए है ज़ीरो और बी है टू रूट थ्री। तो देखो इन दोनों के बीच में टू तो आ सकता है, इन दोनों के बीच में टू तो आ सकता है, लेकिन क्या माइनस टू आ सकता है? देखो इन इंटरवल के बीच में आपका टू आ सकता है लेकिन माइनस टू नहीं आ सकता है। तो यहाँ से एक बात हमने ये सीखा कि जब भी आंसर आता है हम लोग क्या करते हैं, उसको इंटरवल के बीच वाले को ही टेक करते हैं, उसके अलावा अगर कोई आंसर आ रहा तो उसको आप आंसर नहीं लिखेंगे। अगर सी की वैल्यू कोई ऐसी वैल्यू आ रही है जो इंटरवल के बाहर है, ठीक है, देखिए इंटरवल क्या था हमारा, इंटरवल था ज़ीरो से टू रूट थ्री, मतलब इसके बीच में टू तो आ सकता है, माइनस टू नहीं आ सकता है, ठीक है। तो माइनस टू को क्या करेंगे, नेग्लेक्ट करेंगे। तो चलिए आंसर यहाँ पे क्या लिखेंगे, आंसर लिखेंगे c is equals to two. और भैया ये माइनस टू मत लिख देना, ठीक है। चलो अगर मास्टर आ, किसी अलग मूड में रहेगा तो वो तो ठीक है सही कर देगा, लेकिन आप एक अच्छे इंजीनियर बनने वाले हो तो आप थोड़ा सा अच्छे से कंसेप्ट को सीखो, चीज़ों देखो धीरे धीरे और इम्प्रूव होंगे अपन, बेकार नहीं होंगे, सीखते जाएंगे और अच्छा करते चले जाएंगे, ठीक है बच्चा पार्टी। तो चलिए इसको आप नोट कर लीजिए, है ना। फिर अपन मिलते हैं अगले ए, अगले क्वेश्चन में मिलेंगे, अगले लेक्चर में कहाँ मिलेंगे। देखो तो चलिए my dear friend, again a very beautiful question, बहुत प्यारा क्वेश्चन है, आरजीपी में पूछा हुआ भी है, आपके स्क्रीन पे भी आ चुका होगा और मैंने यहाँ पे बोर्ड पे भी लिखा है। आप देखो ट्रिग्नोमेट्रिक एंड एक्सपोनेंशियल फंक्शन, कोई बात नहीं है, अपन जो जानते हैं अपन उसी पे क्या करेंगे, आगे बढ़ेंगे, अपन को घबराने की कोई भी ज़रूरत नहीं है माय डियर फ्रेंड, ठीक है। चलिए तो यहाँ पे दिखा हुआ लिखा हुआ verify Rolle's theorem for the function, Rolle's theorem for the function. यहाँ पे एफ एक्स की वैल्यू दी हुई है, एफ एक्स की वैल्यू यहाँ पे आपको दी हुई है। क्या दिया हुआ बच्चा party, f x is equals to sine x e का पावर माइनस एक्स, ठीक है, कोई दिक्कत की बात नहीं, जो भी दिया हुआ अपन को तो करने आता है, अपन उसी तरीके से इसको कर लेंगे। इन इंटरवल जीरो से पाई, इंटरवल क्या होगा माय डियर फ्रेंड, जीरो से पाई, ठीक है। तो पहले वाले को क्या बोलते थे, पहले वाले को बोलते थे ए और दूसरे वाले को बोलते थे बी, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। तो ए की वैल्यू है आपका ज़ीरो और बी की वैल्यू है पाई, ठीक है, जिससे अपन क्या जानते हैं, पाई का मतलब 180 डिग्री, पाई का मतलब अपन क्या जानते हैं, इन एंगल, एंगल पे अपन जानते हैं 180 डिग्री, ठीक है। या तो सिंपल अगर आप देखोगे तो पाई की वैल्यू होती है 3.14। दो तरीका है, पाई की वैल्यू अपन अगर एंगल पे देखें तो वो होगा 180 डिग्री और पाई की वैल्यू अपन सिंपल देखें तो वो आपको दिखेगा 3.14, है ना, वो डिपेंड करता है, तो अभी हम बात करूंगा इसके बारे में, ठीक है। चलो तो देखिए अपन को फंक्शन ऑफ एक्स भी पता है, अपन को ए भी पता है, अपन को बी भी पता है, तो क्यों ना अपन सबसे पहले Rolle's Theorem का एग्जिस्टेंस चेक कर लें कि क्या Rolle's Theorem एग्जिस्ट करेगा या नहीं करेगा। सबसे पहले अपन क्या करेंगे वो चेक कर लेंगे, आइए करते हैं। तो आपको फंक्शन ऑफ एक्स पता है, क्या है बच्चा, साइन एक्स ई का पावर माइनस एक्स, ठीक है। आप क्या करो यहाँ पे सबसे पहले पुट कर दो x is equals to a, x is equals to a, तो फंक्शन ऑफ ए ए हो जाएगा साइन ए ई का पावर माइनस ए, ठीक है। कोई दिक्कत की बात नहीं, जहाँ जहाँ एक्स था वहाँ वहाँ क्या आ गया, ए आ गया। अब अगर आप अच्छे से देखोगे तो ए की वैल्यू क्या है आपको, ज़ीरो है, तो आप यहाँ पे क्या करो, ए की वैल्यू ज़ीरो रख दो, क्योंकि आपको पता है ए की वैल्यू क्या है, ज़ीरो है। तो function of a is equals to sine zero e का पावर माइनस ज़ीरो, ठीक है। देखिए अब आपके पास है कैलकुलेटर, तो अब तक क्या कर रहे थे आप, अब तक आप सिंपली सारी वैल्यूज़ को याद रखते थे, लेकिन अब आपको याद रखने की ज़रूरत नहीं है। ये कैलकुलेटर जब आप कॉलेज में जाओगे, ठीक है, या तो मैं कभी पर्सनली आपको सिखा दूंगा कि किस तरीके से इसको कैलकुलेट करना है। तो देखो यहाँ पे अपन को दिया हुआ एक दिखा हुआ रहेगा साइन, तो अपन साइन पे क्लिक करेंगे साइन उसके बाद जीरो, तो यहाँ पे आंसर दिखा रहा है क्या, जीरो। मतलब आप ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन भी इससे कैलकुलेट कर सकते हो, आप क्वाड्रेटिक इक्वेशन, मैट्रिक्स, बहुत सारी चीज़ें इसमें आप कर सकते हो, ठीक है। तो चलिए हमने अभी क्या किया, यहाँ पे साइन जीरो की वैल्यू निकाली, यहाँ पे लिखा साइन और यहाँ पे लिखा जीरो, तो साइन जीरो इसका क्या हो गया, जीरो हो गया। अब यार ई का पावर माइनस जीरो मतलब ई का पावर जीरो, और किसी भी चीज़ के ऊपर पावर जीरो होता है तो उसकी वैल्यू वन होती है। किसी भी चीज़ के ऊपर पावर जीरो होता है उसकी वैल्यू क्या होती है, वन होती है। तो जीरो इंटू वन क्या हो गया बच्चा पार्टी, जीरो हो गया। तो यहाँ से निकल गया हमारा फंक्शन ऑफ ए। अगर नहीं भी निकालते ना तो कोई बात नहीं, जीरो से तो मल्टीप्लाई होकर ये ऑटोमेटिकली जीरो हो ही जाता, जीरो से मल्टीप्लाई होकर ये ऑटोमेटिकली जीरो हो ही जाता, ठीक है। चलिए अब बढ़ते हैं आगे की तरफ, फिर से आएंगे फंक्शन ऑफ एक्स में, जो कि है साइन एक्स ई का पावर माइनस एक्स, ठीक है। अब यहाँ पे क्या करेंगे, यहाँ पे पुट करेंगे x बराबर b, तो यहाँ से निकल जाएगा function of b is equals to sine b e का पावर माइनस बी, ठीक है। b की वैल्यू अपन को पता है, b की वैल्यू क्या है, पाई, b की वैल्यू पाई रख दो। तो देखो यहाँ पे ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन है ना, तो ये हो गया साइन पाई और ई का पावर माइनस पाई। फिलहाल इसको होल्ड में रखो, ई का पावर माइनस पाई को होल्ड में रखो, इसको कैलकुलेट करने की जरूरत नहीं है। क्यों? क्योंकि देखो साइन पाई का मतलब क्या होता है, साइन पाई का मतलब होता है साइन 180 डिग्री, ठीक है। तो आप यहाँ से 180 डिग्री का कैलकुलेट कर लो, साइन 180 डिग्री भी क्या होता है, जीरो होता है बच्चा पार्टी। तो ये क्या हो गया आपकी वैल्यू जीरो। फिर से मेरी बात को समझना, इस वाले को होल्ड में रखो, इस वाले को भी ध्यान मत दो। साइन पाई, साइन पाई का मतलब क्या होता है, पाई का मतलब होता है 180 डिग्री, तो साइन 180 डिग्री की वैल्यू क्या होती है, जीरो होती है। तो यहाँ से फंक्शन ऑफ बी क्या हो गया, जीरो इंटू ई का पावर माइनस पाई। अब देखो ई का पावर माइनस पाई में आपको दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं है। क्यों ज़रूरत नहीं है, क्यों ज़रूरत नहीं, इसके बारे में बात करते हैं। क्योंकि मेरा बच्चा पार्टी जीरो से मल्टीप्लाई करोगे कोई भी चीज़ तो वो जीरो ही होता है ना। तो ये फंक्शन ऑफ बी क्या हो गया, जीरो हो गया, क्योंकि जीरो से कोई भी चीज़ मल्टीप्लाई करते हैं तो वो जीरो ही होता है। तो अपन को ई का पावर माइनस पाई पे दिमाग नहीं लगाना है, ठीक है। चलिए कुछ भी होता ना, यहाँ पे करोड़ भी होता तो आंसर जीरो ही होता, ठीक है। चलो थोड़ा सा शॉर्टकट सीखो, हल्का सा, ज़्यादा बड़ा नहीं। तो यहाँ पे क्या देखा अपन ने, यहाँ पे देखा एफ ए बराबर एफ बी, ठीक है। तो यहाँ पे क्या लिखेंगे फिर, Rolle's theorem valid, Rolle's theorem valid, ठीक है बच्चा पार्टी। चलो यहाँ तक तो बहुत ही सिंपल था, है ना। अपन ने सिंपली क्या किया, फंक्शन ऑफ ए निकाला, आ, फिर फंक्शन ऑफ बी निकाला, ठीक है। आ, एक बार फिर से देख लेना, समझ में आ जाए। फंक्शन ऑफ बी निकाला, उससे अपन को पता चला कि हाँ फंक्शन ऑफ ए बराबर फंक्शन ऑफ बी है, जिससे अपन बोल सकते हैं कि Rolle's Theorem वैलिड है। Rolle's Theorem क्या है माय डियर फ्रेंड, वैलिड है। तो आप इतना नोट करो, फिर अपन आगे की तरफ बढ़ते हैं।
तो चलिए माय डियर फ्रेंड अब बढ़ते हैं आगे। अब अपन को पता चल चुका है कि हाँ यहाँ पे Rolle's Theorem एग्जिस्ट करता है। इसका मतलब क्या हुआ मेरा बच्चा पार्टी, अपन निकालेंगे एफ डैश सी और उसको करेंगे जीरो के बराबर, जहाँ से निकलेगी सी की वैल्यू। आइए देखते हैं, ठीक है। चलो तो अगर रेंज देखा जाए तो रेंज क्या हमारा जीरो डिग्री से वन एट्टी डिग्री, ये आपका रेंज है, इसी के बीच में आंसर आना चाहिए, है ना, यही रेंज है, क्योंकि देखो जीरो तो जीरो हो गया और पाई का मतलब क्या होता है, वन एट्टी डिग्री होता है, ठीक है, इसको ध्यान में रखेंगे अपन। आइए तो चलते हैं फंक्शन ऑफ एक्स पे, ठीक है। तो फंक्शन ऑफ एक्स क्या है, साइन एक्स ई का पावर माइनस एक्स। तो हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे, डिफ्रेंशिएशन करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे देखो डिफ्रेंशिएशन का कौन सा रूल लगेगा, यहाँ पे लगेगा u इंटू वी, क्योंकि ये मल्टीप्लिकेशन में है, ये क्या है, मल्टीप्लिकेशन में। तो जैसा कि मैंने डिफ्रेंशिएशन में भी आपको बताया था कि जब भी कोई फंक्शन मल्टीप्लाई में हो, जब भी कोई function my dear friend multiply में हो तो क्या करते हैं, एक को छोड़ते हैं दूसरे को डिफ्रेंशिएट करते हैं, प्लस दूसरे को छोड़ते हैं पहले को डिफ्रेंशिएट करते हैं। तो अपन क्या करेंगे, जब इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे तो ये एफ एक्स तो हो जाएगा एफ डैश एक्स। तो अभी यहाँ पे क्या करेंगे, सबसे पहले लिखो साइन एक्स को छोड़ो, d upon d x e का पावर माइनस एक्स प्लस अब ई का पावर माइनस एक्स को छोड़ो, d upon d x sine x. तो मल्टीप्लिकेशन का यही रोल होता है डिफ्रेंसिएशन के लिए, क्या, एक को छोड़ो दूसरे को करो प्लस दूसरे को छोड़ो पहले को करो, है ना। तो एक को छोड़ा दूसरे को किया, फिर दूसरे को छोड़ा पहले को किया। आइए करते हैं। तो sine x as it is वैसे ही रहेगा, है ना। ई का पावर माइनस एक्स का ई का power minus x and minus x का क्या हो जाएगा मेरा बच्चा पार्टी, माइनस वन। देखो ई का पावर माइनस एक्स का डिफ्रेंसिएशन ई का पावर माइनस एक्स, और जब माइनस एक्स का करेंगे तो ये हो जाएगा माइनस वन। ई का पावर माइनस एक्स का वही हो जाएगा, और जब माइनस एक्स का करेंगे तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, माइनस वन। यहाँ ध्यान देना, यहाँ पे बच्चे गलती करते हैं, ठीक है। चलिए ई का power minus x, sine x का क्या होता है कॉस एक्स, और यहाँ पे एक्स है तो एक्स का हो जाएगा वन, ठीक है। यहाँ पे चेन रूल लगा, ये बात ध्यान देना कि जब ई का पावर माइनस एक्स का डिफ्रेंसिएशन किए तो ई का पावर माइनस एक्स, और जब एक्स का करेंगे माइनस एक्स का तो क्या हो जाएगा, माइनस वन हो जाएगा। किसके यूज से, application of chain rule, application of chain rule, ठीक है। और मैं मानकर चल रहा हूँ शुरू से कि मेरा बच्चा पार्टी को डिफ्रेंसिएशन आता है, क्योंकि मैंने इतना बड़ा लेक्चर आपको डिफ्रेंसिएशन पे दिया है, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं।
तो माइनस की वजह से हो जाएगा माइनस साइन एक्स ई का पावर माइनस एक्स, ठीक है, प्लस ई का power minus x cos x, e का power minus x cos x, ठीक है बच्चा पार्टी। चलो अब यहाँ पे क्या करेंगे, पुट एक्स बराबर सी, पुट एक्स बराबर सी, तो ये आपका हो जाएगा f dash c is equals to minus sine c e का पावर माइनस सी प्लस ई का power minus c cos c, ठीक है। तो ये मेरे लिए बहुत सिंपल हो गया। पहले क्या किया, फंक्शन को डिफ्रेंशिएट किया और फिर एक्स के जगह पे क्या पुट किया मेरा बच्चा पार्टी, सी पुट कर दिया। तो एफ डैश एक्स क्या हो गया, f dash c minus sine x हो गया माइनस साइन सी, ई का पावर माइनस हो गया ई का पावर माइनस सी, ई का पावर माइनस माइनस एक्स हो गया ई का power minus c, cos x हो गया कॉस सी। तो घबराओ मत, देखो अभी तक हमने जो पढ़ा है, जो कंसेप्ट सीखा है, तो अपन अभी उसी कंसेप्ट पे ही बात कर रहे हैं, अपन उसी कंसेप्ट पे ही बात कर रहे हैं, है ना। और अभी तक हमने आपको कंसेप्ट से नहीं भटकाया है, कोई ऐसा नया स्टेप हम नहीं लेकर आए हैं जिससे आप परेशान हो जाओ, ठीक है। तो चलो वीडियो को रोको, इसको क्या करो, नोट करो, इसको क्या करो, नोट करो। अरे बहुत इजी है यार, हो जाएगा, सभी से होगा, क्यों परेशान होते हो, हर एक बच्चे से बनेगा, बस डिफ्रेंसिएशन पढ़ लेना भाई, है ना। देखो अगर मैं सेकंड ईयर वालों को ही पढ़ाता हूँ ना, तो मैंने डिफ्रेंसिएशन का पहले ही से लेक्चर्स डिजाइन करके रखा है। मैं हर एक बार जब भी मैथ स्टार्ट करता हूँ किसी भी इंजीनियरिंग के लिए, तो मैं डिफ्रेंसिएशन पहले उनको पढ़ाता हूँ। तो जब मैं ऑफलाइन पढ़ाता था, ठीक है, तो अब मैं ऑनलाइन भी वो काम कर रहा हूँ, डिफ्रेंसिएशन मेरे बच्चों को मैं पढ़ा देता हूँ पहले, क्योंकि अगर डिफ्रेंसिएशन इंटीग्रेशन में क्लियर हो कोई दिक्कत नहीं है, धड़ाधड़ क्वेश्चन बनेगा, ठीक है। चलो <coughs> तो for the value of c, for the value of c, ठीक है। चलिए सी की वैल्यू के लिए क्या करते हैं, f dash c is equals to zero, है ना। एफ डैश सी की वैल्यू देखो इतनी इतनी बड़ी वैल्यू निकाली, क्या निकाली भैया, माइनस साइन सी ई का power minus c plus e का power minus c cos c is equals to zero. डर गए क्या? नहीं ना। देखो तो देखिए बच्चा, अपन को पता है कि for the value of c अपन को क्या करना है, एफ डैश सी बराबर क्या कर देना है, जीरो कर देना है। और एफ डैश सी की वैल्यू आपको पता है क्या है, साइन सी ई का पावर माइनस सी, ये वैल्यू हमने क्या किया, सीधे यहाँ पे पुट कर दिया, ठीक है। चलिए तो जो अपन सीखे हैं अपन उसी पे वर्क कर रहे हैं, अपन कुछ भी ऐसा एक्स्ट्रा नहीं कर रहे हैं जिससे आपको परेशानी उठानी पड़े, है ना। चलो तो अब देखते हैं अपन कैसे कैलकुलेट कर सकते हैं इसको।
सबसे पहली बात तो आप क्या करो, इस पूरे टर्म को इधर भेज दो, ट्रांसपोज कर दो राइट हैंड साइड पे, तो ये माइनस में उधर जाके क्या हो जाएगा, प्लस में हो जाएगा। तो यहाँ से हो गया ई का power minus c cos c, और ये माइनस उधर जाके हो जाएगा प्लस, तो साइन सी ई का पावर माइनस सी। ठीक है, चलिए अब यहाँ पे क्या होगा बच्चा पार्टी, ई का पावर सी, ई का पावर सी कैंसिल हो जाएगा। कैसे कैंसिल हो जाएगा देखो, चलो एक स्टेप बढ़ा देता हूँ, अभी आप लोग बेसिक है ना, अभी आप लोग अभी शॉर्टकट नहीं मारते अपन। आप क्या करो, इसको क्रॉस में उधर भेज दो, तो कॉस सी बराबर साइन सी ई का पावर माइनस सी अपॉन ई का पावर माइनस सी, ये इधर है क्रॉस में जाएगा तो नीचे आ जाएगा। अब ये क्या हो गया, कैंसिल हो गया। चलो तो कॉस सी और ये हो गया आपका साइन सी। ठीक है, अब एक काम करो, कॉस सी को भी इधर भेज दो, तो यहाँ बचेगा सिर्फ और सिर्फ वन, सिर्फ और सिर्फ क्या बचेगा वन, क्योंकि जहाँ पे कुछ नहीं होता यहाँ पे वन होता है। ठीक है, तो ये हो गया sine C upon cos C. और आपको फॉर्मूला पता होगा, क्लास दसवीं में आपने पढ़ा है कि साइन अपॉन कॉस क्या होता है, टेन होता है। साइन अपॉन कॉस क्या होता है, टेन होता है। तो साइन अपॉन कॉस क्या हो गया, देखिए आपने दसवीं क्लास में पढ़ा होगा कि sine C upon cos C क्या होता है, टेन होता है, है ना। तो यहाँ पे देखो sine C upon cos C क्या हो गया, टेन सी हो गया। ठीक है, चलिए माय फ्रेंड, तो फिर से एक बार मेरी बात को समझिएगा आप लोग एक बार, ठीक है, कि हमने क्या किया, सबसे पहले ई का पावर सी डायरेक्ट नहीं काट के अपन ने भेज कर काटा। ठीक है, बचा कॉस सी बराबर साइन सी, है ना। तो देखो यहाँ पर भी मैं आंसर दे सकता था, यहाँ पर भी मैं आंसर दे सकता था, लेकिन क्या किया मैंने एक स्टेप को आगे बढ़ाया थोड़ा और अच्छे से समझाने के लिए। तो मैं दोनों ही तरीका आपको बता दूंगा, मैं यहाँ पर भी आंसर दे सकता था और आप यहाँ पे भी आंसर दे सकते हो, कोई दिक्कत की बात नहीं है। दोनों चीज़ों को अपन समझेंगे, अभी सीखने के लिए ना, अभी अपन सीखने के लिए आए हैं तो अपन हर चीज़ सीखेंगे। ठीक है, चलिए वन, तो एक बात बताओ टेन का कौन सा वैल्यू वन होता है, देखो tan forty five, tan forty five क्या होता है, वन होता है, होता है ना, अगर वैल्यू याद हो तो। ठीक है, तो यहाँ पे लिखेंगे टेन फोर्टी फाइव और ये हो गया टेन सी, टेन से टेन कैंसिल, ये हो गया फोर्टी फाइव बराबर सी। ठीक है, अगर फोर्टी फाइव को रेडियन में लिखोगे तो ये होता है पाई बाई फोर। क्या होता है हमारी बच्चा पार्टी, पाई बाई फोर। यही हो गया हमारा क्या आंसर, यही हमारा क्या हो गया आंसर। क्योंकि आपको पता होना चाहिए कि जो टेन फोर्टी फाइव है वो होता है वन, तो वन की जगह पे लिख दिए टेन फोर्टी फाइव, टेन से टेन कैंसिल कर दिए, है ना। अगर ऐसा नहीं करते हैं तो कैलकुलेटर के यूज से करते हैं, टेन इनवर्स निकाल के टेन को इधर भेजते हो तो टेन इनवर्स होता है और टेन इनवर्स वन की वैल्यू क्या होती है फोर्टी फाइव। लेकिन मैक्सिमम बच्चों को पता है यार। ठीक है, चलो दूसरा मैं यहाँ पे बोल रहा था कि यहाँ पे भी मैं आंसर दे सकता हूँ, क्योंकि आपको पता होना चाहिए कि कॉस 45 और साइन 45 में क्या होता है, दोनों ही वैल्यूज इक्वल होती हैं, शायद वन अपॉन रूट टू, शायद कंफर्म नहीं है। साइन 45 और कॉस 45 दोनों की वैल्यू क्या होती है, सेम होती है। तो यहाँ से डायरेक्ट आंसर निकल जाता है 45 डिग्री।
ठीक है, तो अपन ने क्या किया, स्टेप को थोड़ा सा आगे बढ़ाया, यहाँ टेन पे लेकर गए, है ना। और किसी बच्चों को तकलीफ हो कि भूल गए हो जाके एग्जाम में, कि ले भैया भूल गए हम, तो टेन क्या होता है, देखो ये तो आंसर लिख लो, अगर जो भूल गए हो वहाँ से वो, वो समझिएगा। जैसे कि हम लोग एग्जाम में गए और भूल गए, ये लो अपने पास कैलकुलेटर है, अपने पास क्या है, कैलकुलेटर, कोई बात नहीं, भूल गए ठीक है, कोई बात नहीं। चलिए तो अपन क्या करेंगे, टेन को इधर भेजेंगे तो सी की वैल्यू क्या हो जाएगी, सी की वैल्यू हो जाएगी tan inverse one, tan inverse one. तो देखो कैलकुलेटर में एक ऑप्शन है शिफ्ट दबा के, शिफ्ट दबा के टेन जब टिपोगे तो वो हो जाएगा टेन इनवर्स, और टेन इनवर्स वन जब करोगे तो ये हो जाएगा फोर्टी फाइव। तो by the use of calculator आप निकाल सकते हो। तो फोर्टी फाइव को रेडियन में लिखेंगे तो क्या लिखते हैं, पाई बाई फोर, यही आपका आंसर हो गया। देख लो ये एग्जिस्ट भी करता है, फोर्टी फाइव हमारा जो आंसर आया है डिग्री के रूप में, ये जीरो और वन एटी के बीच में भी है, ठीक है। तो I hope my dear friend आपको समझ में आया हो ये बात, है ना। ये आप फिर से एक बार देखना, अब इससे अच्छे तरीके से मैं नहीं बता सकता हूँ, मैंने हर एक पॉसिबिलिटीज़ बता दी आपको, यहाँ पे भी मैंने आंसर देना बता दिया आपको, मैं यहाँ पर भी आंसर बता दिया मैंने आपको, ठीक है। अगर आपको कैलकुलेटर के यूज़ से भी मैंने चीज़ें बता दी हैं, तो आप इसको नोट कर लो। फिर चलते हैं अगले क्वेश्चन में विथ एन इंपॉर्टेंट नोटिस, एक इंपॉर्टेंट नोटिस के साथ। लिख लो बेटा इसको। तो चलिए माय डियर फ्रेंड एक और क्वेश्चन करते हैं, और एक और क्वेश्चन के साथ माय डियर फ्रेंड क्या है कि Rolle's Theorem का जो आगे का जो लेक्चर्स है, दो क्वेश्चंस और हैं उसमें जो इंपॉर्टेंट है, वो अब आपको मिलेंगे ऐप पे। तो अगर जो बच्चा सेटिस्फाइड है, लग रहा है कि हाँ यार अपन को mathematics 1 पढ़ना है, अपन को कोई डाउट नहीं है, तो माय डियर फ्रेंड वो आगे अब कंटिन्यू कहाँ से करेंगे, वो आगे कंटिन्यू करेंगे ऐप को डाउनलोड करना, उस पर स्टोर पे जाना, आपको mathematics 1 मिल जाएगा, ठीक है। तो जिस तरीके से आप पेमेंट करते हैं किसी भी चीज़ के लिए, वैसे सिमिलर पेमेंट आपको करना, आपका क्या हो जाएगा, कोर्स एक्टिव हो जाएगा, ठीक है। चलिए, तो जब आप वहाँ पे आइएगा तो वहाँ ऐप चलाने का जो डिटेल्स है, जो रूल्स है, मैं वहाँ पे आपको बता दूंगा, ठीक है। अब कुछ बच्चा बोलेगा नहीं सर अभी तक तो नहीं लग रहा है कि आप बहुत घटिया पढ़ाते हो, थोड़ा और क्लास दो। कोई बात नहीं सर, जो देखिए जो पढ़ने वाले बच्चे उनको अभी तक पता चल चुका होगा, जो नहीं पढ़ने वाले बच्चे हैं ठीक है, अगर जो और अगर कंफर्म होना चाहते हैं तो वो फिर आगे के लेक्चर्स देखिए, मैं आपको मीन वैल्यू थ्योरम का भी लेक्चर दूंगा। लेकिन माय डियर फ्रेंड सारे क्वेश्चंस करवाना Demo के रूप में ये पॉसिबल नहीं है, क्योंकि समय बहुत कम है, और भी हैं जैसे कि और भी यार वर्कलोड, पूरा सेकंड ईयर का वर्कलोड है, पूरा डिप्लोमा का वर्कलोड है, तो सिर्फ mathematics 1 ही नहीं है। हाँ, लेकिन फिर भी मैं अपना बेस्ट दे रहा हूँ, ठीक है। अगर जो जजमेंटल बच्चे हैं वो जज करते रहें, कोई दिक्कत की बात नहीं, जो पढ़ने वाले बच्चे वो सीधा कंटिन्यू करें माय डियर फ्रेंड, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं।
क्योंकि बहुत बड़ा कोर्स है भाई मेरे, ठीक है। मैट्रिक्स में कम से कम आपको कितना भी ख़राब तो 20 दिन लग जाएगा सिर्फ और सिर्फ मैट्रिक्स में, तो अपन अभी उतना समय वेस्ट नहीं कर सकते हैं, है ना। Demo Demo खेल रहे हैं, ठीक है, जिनको लगता है कि अभी और देखना चाहिए वो आगे मीन वैल्यू थ्योरम देख के फिर आगे कंटिन्यू करें, है ना। जो कंफर्म हो वो आगे बढ़ सकते हैं। चलिए, तो again a very beautiful question. अब अपन ने क्या किया, लॉग वाले क्वेश्चन को उठाया है, कोई बात नहीं, लॉग रहे, साइन रहे, कॉस रहे, अपन को घबराना नहीं है। अपन जिस तरीके से क्वेश्चंस को करते थे अपन उसी तरीके से क्वेश्चन को करेंगे। तो देखिए क्वेश्चन क्या बोल रहा है, वही बोल रहा है, discuss the application of Rolle's theorem, ठीक है, of the function, of the function, ठीक है। चलिए, तो यहाँ पे आपको फंक्शन ऑफ एक्स दे दिया है, क्या, log x square plus a b upon a plus b x, ठीक है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। और यहाँ तो इंटरवल क्या है, यहाँ पे इंटरवल ए की जगह पे ए है और बी की जगह पे बी है। <laughs> यहाँ पे जो इंटरवल है वो ए और बी के रूप में, तो कोई बात नहीं, ए की जगह पे ए ही है और बी की जगह पे बी है। इससे पहले नु-, कोई, अ, कुछ, अ, न्यूमेरिकल वैल्यूज होते थे, ठीक है। तो यहाँ देखो ए की जगह पे ए ही है और बी की जगह पे बी ही है। चलिए, तो अपन अभी नहीं भटकेंगे, अपन एकदम स्ट्रेट फॉरवर्ड है कि हाँ भाई फंक्शन ऑफ ए निकालना है, फंक्शन ऑफ बी निकालना है। तो आइए निकालते हैं। तो आ जाओ फंक्शन ऑफ एक्स पे, जो कि है log x square plus a b upon a plus b x, ठीक है। चलो, तो पुट x बराबर ए, तो ये हो जाएगा फंक्शन ऑफ ए, तो log a square plus a b upon a plus b, और x के जगह पे क्या हो गया माय डियर फ्रेंड, ए हो गया, ठीक है। कोई दिक्कत की बात मुझे तो यहाँ नहीं लग रहा, और ए के जगह पे ए ही है तो अब यहाँ पे दोबारा वैल्यू पुट करने की जरूरत नहीं है। थोड़ा आगे सॉल्व करते हैं, log a square plus a b upon a into a, a square, फिर इसको इससे मल्टीप्लाई करेंगे a into b a b, अरे दोनों सेम सेम है, घचाक घचाक कट गया, एक बचा क्या लॉग वन, ठीक है। तो ये क्या हो गया हमारा फंक्शन ऑफ ए, है ना। यहाँ पे भी छोड़ सकते हो, या तो मैं आपको एक और ज्ञान की बात बताऊं, लॉग वन की वैल्यू जीरो होती है, ठीक है। अरे छोड़ो यार, ठीक है, कोई दिक्कत, लॉग वन आया ना, अपन को बराबर से मतलब है ना, बस वैल्यू वैल्यू रहने दो, कोई बात नहीं है, ठीक है। चलिए, तो हमारा बहुत सिंपली निकल गया function of a, f x पे अपन एक्स की जगह पे ए पुट कर दिए तो हमारा फंक्शन ऑफ ए निकल गया। फिर से आते हैं फंक्शन ऑफ एक्स में, ठीक है। और देखना मेरा जो सॉल्यूशन वो बुक के सॉल्यूशन से मैच नहीं करेगा, ठीक है। तो ये मत सोचना अपन गलत पढ़ा रहे हैं, है ना, गाइड वाइड के सॉल्यूशन से मैच नहीं करेगा। मैंने मैथ के छः सात बुक पढ़े हैं, तो जो मुझे जो तरीका सबसे अच्छा लगता है मैं उसी तरीके से करवाता हूँ, है ना।
हाँ भैया यही है फंक्शन हमारा। अब यहाँ पे क्या करेंगे, अब यहाँ पे पुट कर देंगे, पुट x बराबर b, तो ये हो जाएगा function of b log b square plus a b upon a plus b x के जगह पे b। ठीक है, तो कोई घबराने वाली बात तो है नहीं ना, क्या घबराने वाली बात है, x के जगह पे b रखा तो जहां जहां x है वहां वहां b रख दिया, यहाँ भी रख दिया। चलो इसको इससे मल्टीप्लाई करो, इसको इससे मल्टीप्लाई करो, तो ये हो जाएगा log b square plus a b। चलो इसको मल्टीप्लाई करेंगे इससे तो हो जाएगा ए बी, और b को b से करेंगे तो बी स्क्वायर। अच्छा एक बात बताओ, वन प्लस थ्री को लिख सकते हैं थ्री प्लस वन लिख सकते हैं ना, तो चलो b square plus a b, तो इसको आगे पीछे करके लिख सकते हैं b square plus a b, कोई दिक्कत की बात नहीं, प्लस में है ना, आगे पीछे करके लिख सकते हैं। घचाक घचाक कट गया, बचा log one, function of b, function of b हो गया लॉग वन मेरा बच्चा पार्टी। ठीक है, चलिए तो देख सकते हैं यहाँ पे आप, है ना, अपन ने वही किया, इसको आगे पीछे करके फिर काट दिया है, कोई दिक्कत की बात नहीं होनी चाहिए। अगर दिक्कत की बात है तो फिर से देख लो वीडियो को, यूट्यूब आपका है, दनादन आगे पीछे आप मुझे ऐसे आगे ऐसे पीछे कर सकते हो, फिर ऐसे आगे ऐसे पीछे कर सकते हो। तो यहाँ पे क्या देखा अपन ने, F A is equals to F B. अब कॉन्फिडेंट आ रहा होगा, मेरे को भी आ रहा, तुमको भी आ रहा होगा। ठीक है, चलो एफ ए बराबर F B, Rolle's theorem valid. चलिए यहां तक तो कहानी आपकी क्लियर हो गई। तो वीडियो को रोको, है ना, रोकने के बाद मेरा बच्चा पार्टी अच्छे से नोट करो, फिर आगे की तरफ बढ़ना। ठीक है, क्योंकि आगे थोड़ा टफ होने वाला है, टफ नहीं है अपना, अरे अपन अच्छे से पढ़ेंगे, टफ क्या होगा। लिखो इसको, ये हमें फंसा लेगा, ये हमें क्या करेगा, फंसा लेगा। तो हम कोई मछली थोड़े हैं जो फंस जाएंगे। ठीक है, तो अब यार कोचिंग करने का फ़ायदा ही क्या जब फंस गए, बात तो ये भी है ना, अब कोचिंग करने का फ़ायदा है क्या, फंस गए यार, क्या फ़ायदा हुआ। चलिए तो अपन क्या करेंगे, थोड़ा फंक्शन में मॉडिफिकेशन करेंगे, थोड़ा सा मॉडिफिकेशन करेंगे ताकि हमारा आंसर आ पाए। अगर मॉडिफिकेशन नहीं करते हैं बच्चा पार्टी तो आंसर आ भी नहीं पाएगा। डैम श्योर 95% बच्चे गलती कर देंगे। अभी तो मैं बना दूंगा, लगेगा वाह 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 तालियां, और फिर बाद बाद में पता चलेगा मुझे मिलेगी गालियाँ। ठीक है, चलो कोई बात नहीं, मजाक से हटके। तो फ्रेंड आपको अगर कुछ लॉ की प्रॉपर्टी याद हो तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि आपने पढ़ा होगा, अगर नहीं पढ़ा तो देख लो, लॉग ए अपॉन बी को हम लोग लिखते हैं लॉग ए minus log b. अगर आपने लॉग का कुछ पढ़ा हो तो, नहीं पढ़ा हो तो कोई बात नहीं, हम तो है ना भाई बताने के लिए। तो चलिए पहला फॉर्मूला लॉग का जो मैं आपके सामने रख रहा हूँ वो है log a upon b which is equals to log a minus log b। ठीक है, चलो इस फॉर्मूला का यहाँ पे इस्तेमाल करते हैं। तो ऊपर वाला है a और नीचे वाला क्या है, b है। ठीक है, <laughs> यहाँ इसमें भी एक बच्चा गलती करता है, चलो अपन नहीं करेंगे, अपन नहीं करेंगे, अपन क्यों करें। तो log a ऊपर वाला है x square plus a b minus bracket में रखना इसको log a plus b into x, इसको ब्रैकेट में रखना अभी। ठीक है, ब्रैकेट खुला काम खराब हो जाएगा। ठीक है, चलिए तो हमने आपके सामने एक चीज रखी बहुत प्यारी सी कि log a upon b मेरा बच्चा पार्टी होता है log a minus log b। ठीक है, तो ये हो गया हमारा log a minus log b। तो ये ऊपर वाला a था, नीचे वाला था b। अगेन मैं आपके सामने एक और फॉर्मूला रखता हूँ log का, अगर आपको ध्यान हो तो, अगर आपने ट्वेल्व में अच्छे से पढ़ा हो, है ना, तो ट्वेल्व की ये भी जमाना हो गया होगा तुम लोगों को भैया, कोविड के चक्कर में बड़ा मस्ती मारे होगे तुम लोग भी, अरे वाह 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 कोविड है कोविड है, नाचो गाओ, पूरा मजा हुआ यार बच्चों का। चलिए log a into b का फॉर्मूला होता है log a plus log b। अब पता है यहाँ पर भी बच्चे गलती करते हैं, इस वाले स्टेप पे भी फिफ्टी परसेंट बच्चे गलती करते हैं। तो मुझे पता है मेरा बच्चा कहाँ गलती करेगा भाई, इतना तो है, इतने साल का तजुर्बा है भाई, देखता नहीं हूँ लेकिन हूँ, बहुत बूढ़ा हूँ मैं, छः सात बच्चे हैं मेरे। ठीक है, चलो तो log a into b क्या होता है, log a plus log b। चलो ब्रैकेट मत खोलना अभी, ब्रैकेट खुला काम खराब, क्योंकि साला माइनस है ना, माइनस बहुत का सेटिंग बिगाड़ा है, है ना। तो देखो यहाँ पे log, इसको पूरे को मानो a, इसको मानो b फिलहाल के लिए, तो ये हो जाएगा log a plus b plus log x। ठीक है, देखो log a into b का formula log a plus log b, हमने माना इसको a, इसको माना b, तो log a plus log b। ठीक है, देख बेटा माइनस है, अब खोलेंगे ब्रैकेट, अब खोलेंगे ब्रैकेट, तो log x square plus a b minus log a plus b, अब इस माइनस की वजह से प्लस क्या हो जाएगा, माइनस log x। ब्रैकेट ने जान बचा लिया, वरना भाई मैं बता रहा हूँ ना सेवेंटी परसेंट बच्चे यहाँ पे गलती कर देते हैं, लेकिन अपन को सेवेंटी परसेंट बच्चों में नहीं आना, अपन को पहले पता है कि मेरा बच्चा कहाँ गलती करेगा। तो हमने क्या किया, फंक्शन को सिंप्लीफाई किया with the application of log. Log के एप्लीकेशन से हमने क्या किया, फंक्शन को थोड़ा सा सिंप्लीफाई कर लिया माय डियर फ्रेंड। चलिए अब हमारा एफ एक्स आ गया, कोई दिक्कत की बात नहीं, अपन ने इसको सिंप्लीफाई कर लिया था। अब आगे बढ़ते हैं, वीडियो को फिर से देखना, ये क्वेश्चन एक बार में समझ में आने वाला नहीं है, ठीक है, बार बार बोलूँगा वीडियो लंबा होगा। चलिए, तो हमें जो अब एफ एक्स मिला है, है ना, वो क्या है बच्चा पार्टी, वो है log x square plus a b minus log a plus b minus log x। चलिए, तो आपको d upon d x of log x मैंने बताया था in the differentiation class which is equals to one upon x. मैंने ये आपको बताया है कि d upon d x, x क्या होता है, वन अपॉन एक्स होता है। तो यहाँ पे वही सारा फॉर्मूला लगेगा विथ चेन रूल, क्योंकि जहाँ जहाँ डिफ्रेंसिएशन होता है वहाँ वहाँ चेन रूल होता है बच्चा। चलिए, इंक भी ख़त्म हो गया था, मैंने इंक भी रिफिल कर लिया। आइए तो आगे देखते हैं एफ डैश एक्स, ठीक है। चलो, तो ये इसको लॉग एक्स की तरह ट्रीट करोगे ना, तो ये क्या हो जाएगा इसका one upon x square plus a b, ठीक है। और चेन रूल के हिसाब से जब इसको करोगे अंदर वाले को तो एक्स स्क्वायर का हो जाएगा टू एक्स और ए प्लस बी का क्या हो जाएगा जीरो, ठीक है। फिर से देखो बेटा बात समझना, हम ये इसको कर रहे हैं ना log x square plus a b को कर रहे हैं, तो जब पूरे को करेंगे तो ये हो जाएगा one upon x square plus a b, और चेन रूल के हिसाब से जब अंदर वाले को करेंगे तो एक्स स्क्वायर का क्या हो जाएगा टू एक्स हो जाएगा, ठीक है। चलो, तो भाई हमने लिखा और ए प्लस बी का क्या हो जाएगा जीरो। तो भाई मैंने मैं फिर से वही बात बोल रहा हूँ कि जो मेरा बच्चा डिफ्रेंसिएशन नहीं पढ़ा है, जाके पहले डिफ्रेंसिएशन पढ़ लेना भाई मेरे, ठीक है। काहे मेरे सर पे एक पाप दोगे कि सर ने पढ़ाया समझ नहीं आया। अब यार यहाँ x का फंक्शन है, x के रिस्पेक्ट में करना, यहाँ पे x है ही नहीं, यहाँ पे x है log a plus B, तो ये डायरेक्ट क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा डायरेक्ट जीरो, क्योंकि भाई x रहता तब तो डिफ्रेंशिएट करते हैं, यहाँ पे x ही नहीं है तो ये कांस्टेंट माना जाएगा, तो कांस्टेंट का डिफ्रेंसिएशन क्या होता है जीरो। log x का हो जाएगा हाँ one upon x, log x का क्या हो जाएगा बच्चा पार्टी वन अपॉन एक्स, ठीक है। चलिए इसका डिफ्रेंसिएशन यहाँ, इसका ये जीरो हो जाएगा क्योंकि यहाँ पे x नहीं है, और log x का हो गया वन अपॉन एक्स। तो इसको अब अच्छे से लिखेंगे तो ये हो जाएगा f dash x is equals to two x upon x square plus a b minus one upon x, ठीक है। चलो बच्चा पार्टी, तो यहाँ पे अपन को क्या निकल गया, एफ डैश एक्स निकल गया, two x x square plus a b minus one upon x. क्या कर दो यहाँ पे पुट कर दो x के जगह पे c, तो यहाँ से क्या निकल जाएगा एफ डैश सी निकल जाएगा, two c minus c square plus a b minus one upon c.
तो देखो बच्चा पार्टी, अगर ऐसे अपन नहीं सिंप्लीफाई करते हैं तो आंसर आने के चांसेस भी लगभग ख़त्म थे, नहीं कर पाता कोई भी बच्चा, जो ज़्यादा होशियार बनने की कोशिश करता है वही गोबर खाता है, ये सभी को पता है। तो वैसे नहीं होता, अपन को इसको सिंप्लीफाई करना ही था। अगर करते उस तरीके से होता, मैं कर देता, आप लोगों से नहीं होता, तो फिर मतलब क्या, मेरे मैथ बनाने से थोड़ी ना होगा, वो तो आपसे बनना चाहिए, इसलिए मैं इतना मेहनत कर रहा हूँ। मेरा मेहनत करने का मेन मकसद क्या है कि वो आपसे बने, मुझसे तो बन ही जाएगा, और मैं अपने टैलेंट दिखा के आपको क्यों बर्बाद करूँ। तो मैं जितना ईजी हो सकता है, जिस तरीके से ईजी हो सकता है, मैं उतनी ईजी तरीके से आपको रिप्रेजेंट करूँगा। तो वीडियो को पाउज करो, है ना, इसको नोट करो। आंसर हम लोग पहुंच गए, इसका आंसर है रूट अंडर ए बी। तो आइए देखते हैं कि क्या हमारा answer root under A B आता है या नहीं आता है। चलो, तो अब यार बहुत लंबा लेक्चर हो चुका है ना, कोई बात नहीं है, डेमो था, है ना बच्चा पार्टी। तो देखना इसके बाद का जो रॉल्स का जो क्वेश्चन है वो आपको ऐप पे मिलेगा, तो जो सेटिस्फाइड है वो ऐप पे जाके कंटिन्यू करो, और जो बच्चों को लगता नहीं यार थोड़ा और पढ़ना चाहिए तो वो फिर मीन वैल्यू थ्योरम के भी दो लेक्चर्स को अटेंड कर सकता है। लेकिन ज़्यादा समय नहीं है, अपना समय ना बर्बाद करें। बहुत महंगा फीस रखा है मैंने सेवन नाइन नाइन, ठीक है, फॉर द कंप्लीट कोर्स, पूरे कंप्लीट कोर्स के लिए। महीना देखोगे ना तो महीना डेढ़ सौ रुपये पड़ेगा for the value of C. C की वैल्यू के लिए बच्चा पार्टी क्या करते हैं, एफ डैश सी को ज़ीरो के बराबर करते हैं, ठीक है, यही करते थे ना। चलो एफ डैश सी क्या है, two C upon C square plus A B minus one upon C is equals to zero. इस वाले टर्म को इधर भेजो, तो two C upon C square upon A B, ये माइनस उधर जाके क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा। चलो इसको इधर, इसको इधर, तो ये टू सी इंटू सी ये इधर आ गया और ये इधर चला जाएगा, तो ये C square plus A B, ठीक है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। ये इधर चला गया, वन से मल्टीप्लाई होकर वही हो जाएगा, तो टू सी स्क्वायर ये हो गया C square plus A B. C square को इधर भेज दो क्योंकि सी की वैल्यू निकालनी है, तो two C square minus C square is equals to A B. तो मेरा बच्चा पार्टी टू सी स्क्वायर में से सी स्क्वायर जाएगा तो बचेगा क्या, सिर्फ और सिर्फ सी स्क्वायर बचेगा। ठीक, समझ में आ रहा ना भाई, सारा वैल्यू रखा, माइनस इसको इधर भेजा प्लस हो गया, इसको इधर, इसको इधर, ठीक है, तो ये इधर आ गया सी मल्टीप्लाई में, ये इधर चला गया, वन से मल्टीप्लाई हो गया वही हो गया, ठीक है। फिर सी स्क्वायर को इधर ले आए तो प्लस था, इधर आके क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा, ठीक है। चलो जल्दीबाजी में तो नहीं ना बता रहा बेटा, देख लो आराम से, ये इधर गया, ये प्लस हुआ है ना, ये सी को इधर भेजा अपन ने, इसको इधर भेजा, तो ये सी सी हो गया टू सी स्क्वायर, और ये वन से मल्टीप्लाई हो गया एज इट इज़ वही हो गया, है ना। चलो फिर सी स्क्वायर को आप इधर ले आओ तो सी स्क्वायर माइनस हो जाएगा, तो two C square minus C square हो गया सी स्क्वायर बराबर ए बी। यहाँ क्या बचा, सिर्फ और सिर्फ ए बी बचा। स्क्वायर को उधर भेज दो तो C is equals to root under A B. ये आपका क्या हो गया, प्यारा सा आंसर है। ठीक है, जब आप प्रैक्टिस करोगे तो चीज़ें और इम्प्रूव होगी, कैलकुलेशन भी और अच्छा होगा, है ना। वीडियो को आप फिर से देखो, कोई दिक्कत की बात नहीं है बच्चा पार्टी। तो अब चलिए वीडियो को एंड करते हैं। आ, बहुत अच्छा रहा डेमो लेक्चर ये, आई होप आपने बहुत सारी चीज़ें सीखी होंगी। तो फ्रेंड अगर आपको लगता है बेनिफिट है तो अपने दोस्तों को शेयर करो, कोर्स को ज्वाइन करो, और लगता है फ्रेंड कि नहीं एकदम बेकार घटिया, अनसब्सक्राइब करो, डिसलाइक करो, मुझे बहुत अच्छा लगता है। ठीक है, चलिए मेरे फ्रेंड, तो मिलते हैं अगले लेक्चर में, तब तक अपना ख्याल रखिए, बाय बाय।